नमस्कार मित्रों, बहुत प्रतीक्षित मिल्कीपुर उपचुनाव जैसा कि लग रहा था कोर्ट के पचड़े में पड़ गया है। इधर नौ विधानसभाओं का उपचुनाव हुआ और उसमें सात विधानसभा में भाजपा ने जबरदस्त जीत दर्ज की और दो सपा को मिली। लेकिन अभी अभी एक बहुत ही शुभ सूचना मिल रही है कि मिल्कीपुर विधानसभा उपचुनाव का रास्ता साफ हो गया है। मित्रों, एक बार फिर आप सुन लें कि मित-, मिल्कीपुर उपचुनाव का रास्ता साफ हो गया है, क्योंकि लखनऊ हाई कोर्ट में दाखिल भा-, भाजपा के पूर्व विधायक गोरखनाथ बाबा की याचिका वापस हो गई है। आज कोर्ट में सुनवाई थी, बाबा गोरखनाथ की याचिका आज वापस हो गई। आज विपक्ष ने कोई विरोध भी नहीं दर्ज कर किया। 2022 के विधानसभा चुनाव में बाबा गोरखनाथ ने awadhesh prasad के निर्वाचन को चुनौती दिया था। awadhesh prasad को निर्वाचन को चुनौती दिया था। थोड़ा मैं आपको बताता चलूं, शायद आप विस्मृत हो गए होंगे कि जो एफिडेविट बनती है कोर्ट में, जब आप, अ, चुनाव लड़ने जा, जब, मतलब जब नामांकन होता है, उस समय एफिडेविट कालातीत हो गई थी। जिस वकील से एफिडेविट तस्दीक कराया, तस्दीक कराया था awadhesh prasad ने, वो कालातीत हो चुका था उसका रजिस्ट्रेशन, इसलिए उसी को, अ, गोरखनाथ बाबा ने कोर्ट में चैलेंज किया था कि इन्होंने फ्रॉड किया है, चार सौ बीसी किया है, जालसाजी किया है। awadhesh prasad ने ये गलत चुनाव जीते हैं। उन्होंने एक कोर्ट रिट में डाला, कोर्ट में रिट डाला था, कोर्ट वो रिट पेंडिंग हो गई। इधर awadhesh prasad चुनाव जीत गए और उसके कुछ दिनों के बाद दो, अ, अभी लोकसभा का जो चुनाव हुआ तो awadhesh prasad जी सांसद बन गए। लेकिन उसके बाद जब मिल्कीपुर की सीट खाली होगी, जो हुई, जब उपचुनाव का नंबर आया तो वही याचिका जो awadhesh prasad इन्होंने गोरखनाथ बाबा ने डाला था कोर्ट में, वो नासूर बन गई। क्योंकि सिस्टम पे आ चुकी थी, याचिका पेंडिंग थी। पेंडिंग याचिका के चलते मिल्कीपुर का चुनाव नहीं हो सकता था, इसलिए चुनाव आयोग ने नौ विधानसभाओं का चुनाव तो घोषित कर दिया, लेकिन मिल्कीपुर चुनाव को होल्ड कर दिया। मिल्कीपुर चुनाव के होल्ड होने से लोगों के अंदर नीरसता आ गई। आज चुनाव हो भी गया और आपके परिणाम आपके सामने हैं। उसके बावजूद लग रहा था कि मिल्कीपुर का चुनाव कब होगा, एक अंधकारमय स्थिति बनी हुई थी। लेकिन मित्रों, आज पटाक्षेप हो गया। अब मिल्कीपुर का चुनाव की घोषणा जल्द ही होगी। और ये भी बताते चले कि बीच में जैसे गोरखनाथ बाबा को पता चला कि मेरी याचिका के कारण जो है मिल्कीपुर चुनाव घोषित नहीं हुआ, हाई कमान से फटकार मिली और रातों रात गए याचिका वापस ले लें। चूँकि awadhesh prasad के वकीलों को जब पता चला कि याचिका वापस लेने की, चूँकि वो पार्टी थे और किसी के ऊपर आरोप लगाने के बाद एक आप याचिका वापस लेने के प-, बा-, पहले आपको संबंधित पक्षों से को नोटिस जारी करना पड़ता है, ये कोर्ट की प्रक्रिया। लेकिन वैसे ये याचिका वापस लेने चले गए, इन्होंने प्रोसेस को अडॉप्ट नहीं किया। इस वजह से awadhesh prasad के वकीलों ने विरोध दर्ज कर दिया और मामला फिर खटाई में चला गया। उसके बाद आरोप प्रत्यारोपों का दौर चला शुरू हुआ। गोरखनाथ बाबा ने awadhesh prasad पे आरोप लगाया कि चूंकि ये चुनाव नहीं कराना चाहते हैं, चुनाव में व्यवधान उत्पन्न कर रहे हैं, इसीलिए तो उन्होंने दर्जनों वकील खड़े किए। और वही आरोप awadhesh prasad जी लगाना चाह रहे, भाजपा के ऊपर उन्होंने लगा दिया कि भाजपा चूंकि हार रही थी, चुनाव से बचना चाह रही थी, इसलिए मिल्कीपुर चुनाव में इस तरह का व्यवधान उत्पन्न कर दिया, जबकि वो याचिका कालातीत हो गई है कि जब मैं एमपी बन गया हूँ, सांसद बन गया हूँ, तो उस याचिका कोई, कोई औचित्य नहीं। लेकिन awadhesh prasad ने भी एक तरह से मूर्खता का ही परिचय दिया। जैसा कि आपको बताते चलें कि awadhesh prasad भी एक अधिवक्ता रह गए हैं, रह चुके हैं और इस तरह से घटिया बयान उन्होंने देकर अपनी मूर्खता का परिचय दिया। और इधर गोरखनाथ बाबा ने भी आरोप का प्रत्यारोप <coughs> लगाते हुए awadhesh prasad पर उन्होंने भी कोई बुद्धिमानी का परिचय नहीं दिया। लेकिन अब जैसा कि सूचना मिल रही है मित्रों, याचिका वापस हो गई है और अब जल्द ही चुनाव हो सकता है, चुनाव की घोषणा हो जाएगी मिल्कीपुर। लेकिन आपको ये भी बताते चलें कि एक याचिका अभी और पड़ी है, प्रभुनाथ तिवारी और अश्वनी पांडे ने एक जनहित याचिका दायर किया है जल्द मिल्कीपुर का चुनाव कराने के लिए, जिसकी सुनवाई परसों को होनी है, यानी कि 27 तारीख को, बुधवार को डेट अभी लगी है। अभी मेरी प्रभुनाथ मिश्रा से मोबाइल पर वार्ता हुई, उन्होंने कहा मैं लखनऊ में था, गोरखनाथ बाबा से उनकी वार्ता हुई, गोरखनाथ बाबा ने उनको बताया कि याचिका वापस हो गई है और प्रभुनाथ तिवारी जी ने हमको बताया कि चूंकि मेरी डेट 27 तारीख को लगी है, जल्द चुनाव कराने के लिए मैंने प्रेयर किया है कोर्ट में, एक जनहित याचिका पड़ी है, परसों क्या होगा। लेकिन क्या होगा अब, चूंकि अब याचिका जब वापस हो गई तो चुनाव आयोग भी अब एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद हमको लगता है कि दो चार दिनों के अंदर में मिल्कीपुर चुनाव की घोषणा हो जाएगी। तो जिन लोगों को प्रतीक्षा थी मिल्कीपुर चुनाव की, चूँकि भैया बगल में बाजा बजे और आपके यहाँ पूरा सुनसान रहे, अच्छा नहीं लग रहा था लोगों को, लेकिन एक बार फिर खुशी का माहौल और एक बार फिर चुनावी शंखनाद होगा मिल्कीपुर में। और जितने भी हमारे मित्र मीडिया वाले हैं, जितने यूट्यूबर हैं, वो एक्टिव हो जाएं और जितने राजनीतिज्ञ हैं फिर से अपनी मजीरा बजाना शुरू कर दें, क्योंकि अब मिल्कीपुर चुनाव की घोषणा होने जा रही है। इसी के लिए हमें तत्काल बिना तैयारी के अभी सूचना मिलते ही हमको तुरंत एक वीडियो बनाना पड़ गया। मित्रों, देखते रहिए Ayodhya Darpan और इसी तरह नई अपडेट से मैं जुड़, जुड़ूंगा आपसे। मेरे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दीजिए, जिससे समय समय पर मैं आपको अच्छे से अच्छा वीडियो आपके लिए लाता रहूं। जय श्री राम। देखते रहिए Ayodhya Darpan।